बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि बिल्कुल खैरियत के साथ होंगे। आज की रेसिपी है अंडे कीमे की। ये anda keema जो है वो मैं बचे हुए कीमे के साथ बना रही हूँ। मैंने दम का कीमा बनाया था जो मेरे पास बच गया है, उसके साथ मैं एक नई डिश बना रही हूँ जो है anda keema की। ये वैसे तो आप लंच में या डिनर में भी खा सकते हैं, लेकिन स्पेशली नाश्ते के लिए है ये रेसिपी। और ईद के हवाले से ये रेसिपी है। आम तौर पे हम रेड मीट जो है वो ईद पे ही खाते हैं और ईद पे ही इस तरह की डिशेस बनाते हैं। वैसे तो आप रूटीन में भी बना सकते हैं, बहुत मज़े का बनता है और जल्दी और झटपट से बन जाता है। तो रेसिपी का आगाज़ करते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का अलर्ट सबसे पहले आपको मिल सके। दरमियानी आंच के ऊपर पैन रखा है, दो से तीन खाने के चम्मच तेल के डाल दिए हैं। एक बड़े साइज़ का प्याज चॉप किया हुआ इसमें शामिल किया है। इसको गुलाबी माइल होने तक पकाएंगे। अब इसमें एक दरमियाने साइज़ का टमाटर ये भी चॉप किया हुआ है, ये भी डाल के इसको इतनी देर तक पकाएंगे कि टमाटर नरम पड़ जाए। अब इसमें डाल देंगे ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर एक एक चाय का चम्मच, नमक हस्ब ज़ायका और हल्दी चौथाई चाय का चम्मच। इन सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें शामिल करने हैं अंडे। दो अंडे हैं जिनको अच्छी तरह से फेंट लिया है और फेंटने के बाद शामिल करना है और उसके बाद तेज़ी से चम्मच हिला देना है। फिर इसमें सब्ज़ मिर्चें और अदरक शामिल कर देना है। इसके बाद ये देखिए बचा हुआ कीमा है मेरे पास। अगर आपके पास कोई भुना हुआ कीमा या आलू कीमे में से बचा हुआ कीमा है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक प्याली कीमे की डाल दी है। अच्छी तरह से मिक्स करना है और दो तीन मिनट अच्छी तरह से भून के पकाना है कि तेल अलग से नज़र आने लग जाए। anda keema तैयार हो गया है। चूल्हे को बंद करके इसको अपनी सर्विंग प्लेट में शिफ्ट कर लेते हैं। गार्निश कर लेते हैं सब्ज़ धनिए, जूलियन कट अदरक और सब्ज़ मिर्चों के स्लाइसिस के साथ। anda keema अब रेडी टू सर्व है। कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर भी कीजिएगा। मज़ीद झटपट बन जाने वाली मज़ेदार रेसिपीज़ जानने के लिए मेरे चैनल को देखते रहिए। अल्लाह पाक आपके दिलों को, घरों को, दस्तरखानों को हमेशा आबाद रखें। फ़ी अमान अल्लाह।